सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Saxena C P classes को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारा लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena C P classes में। दोस्तों आज जो आप लोगों का पेपर हुआ है, हिंदी का पेपर हुआ है, उसके पेपर के सोल्यूशन को हम लेकर के आपके सामने आए हैं। इससे पहले जितने भी आपके पेपर हुए हैं सभी पेपर के सोल्यूशन को हमने दे दिया है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो यदि अब तक आपने नहीं देखा है तो आप लोगों को आई बटन में सभी के आपके लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। और यदि अब तक यदि आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है दोस्तों तो उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टेट से लेकर के सुपर टेट, सी टेट की जो भी वीडियोज हैं उस पर मैं अपने डालता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है, देखिए, आंसू किसकी रचना है? तो आंसू किसकी रचना है मेरे दोस्तों? जयशंकर प्रसाद। आंसू जो है आप लोगों की रचना किसकी है? जयशंकर प्रसाद की रचना है। आगे देखिए आपका पूछ रहा है, देखिए प्रत्येक शब्द में संधि है, तो प्रत्येक देखिए आधा तो आ गया तो आपका यण संधि हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा मेरे दोस्तों? आपका यण संधि आपका आ जाएगा। अगला है देखिए, आपका थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं कि बसेरे से दूर, क्या मेरे दोस्तों कि बसेरे से दूर पुस्तक के लेखक, तो बसेरे से दूर पुस्तक के लेखक कौन है आपके? हरिवंश राय बच्चन हैं। कौन है मेरे दोस्तों? हरिवंश राय बच्चन जी हैं। आगे देखिए आपका, देखिए कि राम, क्या देखिए राम शब्द का पंचमी एक वचन, तो क्या होता है दोस्तों? राम रामम रामेण रामाय रामात, पांचवा क्या आ जाएगा आपका? रामत। राम रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे राम, ये मैंने आप लोगों को करवाया था। पहला वाला तो कौन सा हो जाएगा आपका? रामात हो जाएगा। आगे दोस्तों आपका कह रहा है देखिए कि आधुनिक युग की मीरा किस कवित्री को कहा जाता है? तो आधुनिक युग का मीरा किसे कहते हैं दोस्तों? महादेवी वर्मा को। किसे कहा जाता है दोस्तों? महादेवी वर्मा को। तो इतने पांच बहुविकल्पी आपके हो गए। कितने आपके सही हैं दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब दोस्तों आप लोगों का अति लघु उत्तरीय प्रश्न में जो पूछा था, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं वाक्य में कौन सा कारक है? तो वृक्षात पत्राणि पतन्ति कौन सा हो जाएगा? देखिए प्रथमा कर्ता ने, द्वितीय कर्म को, तृतीय कर्ण के द्वारा, चतुर्थी संप्रदान के लिए, पंचमी आपादान से अलग होने के अर्थ में। तो वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो वृक्ष से पत्ते क्या हो रहे हैं? अलग हो रहे हैं। तो कौन सा कारक पूछा रहा दोस्तों? तो कौन सा हो जाएगा आपका? आपादान कारक। कौन सा? आपादान कारक हो जाएगा। ठीक है मेरे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। देखिए आपका कि कंठ ध्वनियाँ कौन कौन सी हैं, पूछ रहा है कंठ ध्वनियाँ कौन कौन सी है। तो कंठ ध्वनियाँ कौन सा मेरे दोस्तों, मैंने आप लोगों को बताया था, करा था। कंठ ध्वनियाँ क्या होती हैं? देखिए जो कंठ से बोली जाती है, देखिए तो के टी एम मैंने आप लोगों को बताया था व्यंजन में, देखिए के टी एम दो, तो के से क वर्ग जितना होता है, जैसे क ख ग, घ, अंग, ये सभी क्या है, कंठ ध्वनियाँ हैं। और स्वर में अगर आप आते हैं अ और आ, ये सभी क्या है देखिए आपका कंठ ध्वनियाँ है। और व, व भी जो आ जाता है दोस्तों आपका कंठ में ही आ जाता है, तो ये सभी आपके कंठ ध्वनियाँ हैं। आगे देखिए आपका पूछ रहा है देखिए कि हार शब्द में उपसर्ग जोड़ते हुए शब्द बनाइए। तो देखिए प्र में अगर हम हार जोड़ देंगे तो आपका क्या होगा, आपका प्रहार हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, एक मिनट, प्रहार हो जाएगा। और क्या हो जाएगा देखिए, और देखिए हार में उप जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए उप में हार जोड़ देंगे तो आपका क्या होगा, उप हार हो जाएगा। और सम में हार जोड़ देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, संहार हो जाएगा, संहार हो जाएगा। और वी में हार जोड़ देंगे, क्या जोड़ेंगे, वी में यदि मैं हार जोड़ दूंगा तो क्या होगा आपका, विहार हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो विहार करना। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे है देखिए आपका अगला के हितम मनोहारी च दुर्लभम वच, सूक्ति का हिंदी में अनुवाद। तो देखिए <coughs> हितम मनोहारी च दुर्लभम वच, सूक्ति का हिंदी में अर्थ अगर कहा जाए तो हितकारी <coughs> क्षमा करिएगा दोस्तों, कि हितकारी और मनोहर वाणी क्या होती है, दुर्लभम वच, दुर्लभ के समान होती है। एक बोल सकते हैं देखिए कि आ, मैंने उसमें सुना था, महाभारत में देख रहा था तो उसमें सुना था कि विदुर जी कहते हैं कि इस संसार में ऐसा व्यक्ति जो है मिलना कठिन है जो आपके हित के लिए भी बोले और उसकी वाणी में कठोरता भी न हो। अर्थात हितकारी बात मधुरता के समान प्रस्तुत करने वाले व्यक्ति दुर्लभ होते हैं। तो हितम मनोहारी च दुर्लभम पच, मतलब हितकारी और मनोहर वाणी दुर्लभ के समान होती हैं। आगे आपका आ जाता है दोस्तों देखिए हिंदी गद्य साहित्य की किन्हीं चार विधाओं के नाम। मैंने आपको बताया था कि हिंदी अगर आप लोग कल का मेरा वीडियो देख करके गए होंगे तो इसमें क्या हो जाता है देखिए बहुत सारा आपके विधा हो जाएगा, जैसे आपका नाटक हो जाएगा, नाटक हो जाएगा आपका, कहानी हो जाएगा, कहानी, जीवनी, जीवनी हो जाएगा, और आपका आत्मकथा हो जाएगा, आत्मकथा हो जाएगा, संस्मरण हो जाएगा, रेखा चित्र हो जाएगा, निबंध हो जाएगा। ये सभी बहुत सी आपकी चार विधाएं हो जाएंगी। आगे पूछ रहा है दोस्तों आपका नदी एवं आकाश शब्द के तीन तीन पर्यायवाची शब्द। तो नदी का क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, देखिए नदी का तो आपका होगा तरनी हो जाएगा, तरनी। देखिए नदी का क्या हो जाएगा देखिए तरनी हो जाएगा। और क्या हो जाएगा आपका देखिए सरिता हो जाएगा, यह लघु सरिता का बहता जल कितना शीतल कितना निर्मल, सरिता हो जाएगा। और क्या हो जाएगा तटनी हो जाएगा, तटिनी हो जाएगा। और क्या हो जाएगा दोस्तों पयस्विनी हो जाएगा। कई चीज़ हो जाएगा आपका, तीन ही पूछा था। देखिए आकाश का तो जानते हैं आपका हो जाएगा देखिए आसमान हो जाएगा, आसमान, नभ, अंबर, और क्या हो जाएगा दोस्तों, अंतरिक्ष, व्योम, बहुत कुछ हो जाएगा। तो तीन ही पूछा था आपका, तीन लिख सकते हैं। देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे आपका जो क्वेश्चन आपका पूछा गया था देखिए कि कबीर दास का संक्षिप्त जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं का। देखिए मैंने आपको डिटेल में बताया था कि कबीर दास का जन्म जो सन तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। इनके जन्म स्थान के बारे में देखिए बहुत ही मत है, लेकिन मतलब कुछ लोगों के अनुसार मतलब कि इनको आ, मतलब कि एक बोल सकते हैं कि मतलब कि ब्राह्मणी के जन्म से इन्होंने जन्म लिया था और इनको लहरतारा नामक तालाब के जो है किनारे फेंक दिया गया था, जिसको <coughs> नीरू और नीमा नाम के दो दंपति जुलाहा ने क्या किया था, इनका लालन पोषण किया था। और इनका जो मतलब कि बोलते हैं शादी, इनका जो शादी हुआ था आपका लोई नामक, किसे, लोई नामक स्त्री से हुआ था। और इनके गुरु का नाम क्या था, रामानंद था, रामानंद था। और इनके दो पुत्र थे, कमाल और कमाली, कमाल और कमाली इन्होंने अपने पुत्र का नाम रखा था। और क्या इनकी खासियत थी दोस्तों कि हम बोल सकते हैं देखिए कि इन्होंने खुद बोला था कि मसी कागज छुओ नहीं कलम गही नहीं आत, मैंने खुद कागज नहीं छुआ लेकिन इतनी चीज़ों को उन्होंने बताया था। आ, और इन्होंने किया था दोस्तों। इनकी अब देखिए रचनाओं के बारे में अगर पूछा जाए तो इनकी जो देखिए इनका पहले मृत्यु बताते हैं। मृत्यु इनका देखिए पंद्रह सौ अट्ठारह ईस्वी में, कुल बताया जाता है कि एक सौ मतलब कि बीस साल जिए थे। अंतिम समय में ये मगहर चले भी गए थे। और इनकी जो रचनाएं हैं बीजक हैं, साखी है, शबद है, रमैनी है, बहुत सी इनकी रचनाओं का है आपका। आगे दोस्तों आपका बोल रहा है देखिए कि संस्कृत भाषा <clears throat> क्या बोल रहा है देखिए, संस्कृत भाषा के उच्चारण में दोष के पांच कारण बताइए। तो पहला देखिए कारण ये देखिए कि वर्णों जो होता है उसका सही से ज्ञान न होना, पहला चीज। और देखिए और दोष हो सकता है दोस्तों, ये हो सकता है कि वर्णों को शीघ्रता से आदमी बोल देता है। उच्चारण के दोष के पांच कारण देखिए, वर्णों का इंसान शीघ्रता से बोल देता है, रुक रुक करके बोलता है या बुदबुदा कर बोलता है, वर्णों को बोलते समय नाक से सुर निकालता है, तो ये उच्चारण में क्या कहते हैं, ये दोष हैं। आगे आपका पूछा देखिए कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद, विद्यालय का क्या हो जाएगा, विद्या प्लस आलय हो जाएगा। और देखिए क्या है, महोत्सव का हो जाएगा महा प्लस उत्सव, महो आ की महोत्सव, महा प्लस उत्सव। आ, आ के बाद ई आए तो ए हो जाता है, आ, आ के बाद उ, उ आए तो ओ हो जाता है, गुण संधि। और रमेश तो रमा प्लस ईस हो जाएगा। पवन का देखिए अय आय औ, औ तो पौ औ तो आपका पप्पो हो जाएगा, पो प्लस अन हो जाएगा। यद्यपि का हो जाएगा यदि प्लस अपि हो जाएगा, यदि प्लस अपी हो जाएगा। तो ये सभी आपके इसके हो जाएंगे। आगे कह रहा देखिए यात्रा वृत्तांत किसे कहते हैं, क्या बोल रहे हो दोस्तों, यात्रा वृत्तांत आपका पूछा। देखिए तो यात्रा वृत्तांत क्या हो जाता है दोस्तों, ऐसे बोल सकते हैं देखिए कि यह साहित्य की वह विधा है जिसमें लेखक किसी स्थान की यात्रा का वर्णन करता है। देखिए यात्रा का वृत्तांत, जैसे कि जैसे होता है ना कोई कहता है कि अरे हमार अपना दुख हम का बताएं, ठीक है, तो यात्रा वृत्तांत मतलब यात्रा की वर्णन करना, ऐसा समझ लीजिए। तो वह मतलब कि साहित्य की बोल सकते हैं वह विधा है जिसमें लेखक क्या होता है, किसी स्थान की यात्रा का वर्णन करता है। और यह जो वर्णन होता है बहुत ही रोचक होता है। कैसा होता है दोस्तों, रोचक होता है। वर्णन के दौरान जो लेखक होता है इतिहास, भूगोल, संस्कृति, अर्थव्यवस्था आदि से पाठक को क्या करता है, परिचित कराता रहता है। जैसे अगर यात्रा वृत्तांत, जैसे अगर हम लोग जैसे कि दिल्ली गए तो वहाँ पर जितने भी है कुतुब मीनार है जैसे कि आपका, या फिर बोल सकते हैं इंडिया गेट है, तो जितना भी है आप लोगों का पूरा चीज़ों का वर्णन करते जाएं, आपका लाल किला जो है उसको पूरा बताते जाएं, तो ये आता यात्रा वृत्तांत हो जाएगा। अब देखिए इसका कह रहा है देखिए कि आ, किसी एक यात्रा वृत्तांत का नाम और उसके लेखक का नाम। तो एक आपका यात्रा वृत्तांत आपका जाता है दोस्तों मोहन राकेश, किसका, मोहन राकेश ने का जो यात्रा वृत्तांत है वो आपका, एक मिनट याद नहीं आ रहा है, मोहन राकेश, मोहन राकेश का देखिए आखिरी चट्टान था। क्या था, आखिरी चट्टान ये था। अब देखिए यात्रा वृत्तांत के बारे में अगर बहुत अच्छे तरीके से जाना है, देखिए यात्रा वृत्तांत का जो सबसे बड़ा वो धनी माना जाता है राहुल सांकृत्यायन को जाना जाता है। उन्होंने अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा ही घूमते घूमते लिख दिया। और उनका देखिए यात्रा के पन्ने था उनका यात्रा वृत्तांत। और श्रीधर पाठक ने देहरादून शिमला यात्रा लिखा था। स्वामी मंगला ने मॉरिशस यात्रा लिखा था। बहुत से यात्रा वृत्तांत है मेरे दोस्तों। तो इसमें एक पूछा था तो मोहन राकेश का लिख लीजिए आखिरी चट्टान। अब देखिए आगे पूछ रहा है देखिए कि मौन वाचन का उद्देश्य क्या पूछ रहा है मेरे दोस्तों, मौन वाचन का जो है उद्देश्य क्या है। तो मौन वाचन का देखिए उद्देश्य मैंने आप लोगों को बताया था कि मौन वाचन का उद्देश्य क्या होता था कि पठन की गति में तीव्रता, किसमें, पठन की गति में क्या करना, तीव्रता लाना, तीव्रता लाना और बोध की गति में वृद्धि करना। किसकी, बोध, बोध की गति में क्या करना, वृद्धि करना। और जो होता है पठन किए गए जो अंश हैं उसको समझने की क्षमता उत्पन्न करना, ये मौन वाचन का उद्देश्य है। तथ्य को स्मरण करने की क्षमता का विकास करना, ये भी वाचन वाचन का उद्देश्य है। और देखिए शिक्षार्थियों के शब्द तथा सूक्ति भंडारण में वृद्धि करना, यह भी क्या होता है, मौन वाचन का उद्देश्य होता है। आगे देखिए आपका क्वेश्चन नंबर जो आपका सत्रह था दोस्तों, वो क्या था देखिए कि नीचे लिखे नीतिपरक श्लोक का अर्थ लिखिए। देखिए अयम निजः परो वेति गणना लघु वेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम का मतलब होता है संपूर्ण धरती ही क्या है आपका एक परिवार है। तो देखिए अयम निजः, अयम निजः परो वेति गणना मतलब यह मेरा है, वह उसका है, यह मेरा है, यह उसका है, ऐसी संकुचित सोच चित्त वाले, क्या परोवेति गणनाम लघु चेतसाम, ऐसी देखिए यह मेरा है यह उसका है, ऐसी सोच संकुचित चित्त वाले व्यक्तियों की, मतलब ऐसी जो संकुचित जो ऐसी जो सोच होती है। फिर से देखिए, अयम निजः परोवेति गणनाम लघु चेतसाम, यह मेरा है यह उसका है, जो ऐसी जो सोच है संकुचित चित्त वाले व्यक्तियों की होती है। इसके विपरीत, इसके विपरीत बोल रहा है उदार चरिताम नाम तु वसुधैव कुटुंबकम, कि इसके विपरीत उदार चरित वाले लोगों के लिए तो यह संपूर्ण धरती ही क्या है, परिवार जैसी है। तो फिर से देखिए, अयम निजः परोवेति गणना लघु वेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुंबकम, कि मतलब यह मेरा है यह उसका है, ऐसी सोच संकुचित चित्त वाले व्यक्तियों की होती है। इसके विपरीत उदार चरित वाले लोगों के लिए तो यह संपूर्ण धरती ही एक परिवार जैसी है। ये आपका हो जाएगा। आगे आपका देता है लास्ट और आखिरी क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित शब्दों का हिंदी में अर्थ लिखिए। तो क्या लिखा, अभितः। अभितः का मतलब होता है देखिए चारों ओर से। क्या होता है दोस्तों, चारों ओर, चारों ओर से। ध्रुवम, देखिए ध्रुवम का मतलब होता है अवश्य। ध्रुवम का देखिए मतलब होता है देखिए अवश्य। और श्वः, श्वः का मतलब होता है देखिए कल। क्या होता है जैसे श्वः का मतलब होता है कल। और सांप्रतम, सांप्रतम का मतलब होता है देखिए अब। सांप्रतम का क्या मतलब होता है देखिए अब होता है, आजकल होता है, आज कल होता है, तो कई चीज़ें हो सकती हैं। तो इस तरीके से आपके दोस्तों पूरे पेपर का सोल्यूशन मैंने दे दिया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप सभी हमारे चैनल पर नए होंगे तो इस छोटे से चैनल को, अपने भाई के चैनल को आगे बढ़ाने के लिए अपना सहयोग जरूर करिएगा। अब मिलेंगे आपके अगले वीडियो में इंग्लिश के पेपर के सॉल्यूशन को लेकर के। तब तक के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो उसे ज्वाइन जरूर करिएगा दोस्तों। धन्यवाद।